नमस्कार नहीं welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now United Nations ने चार साल के लंबे इंतजार के बाद india के एविएशन सेक्टर का ऑडिट किया है, मतलब कि चेक किया कि india में एविएशन सेक्टर कितना सेफ है। और आपको जान के खुशी होगी कि india की ranking China, Turkey, Denmark, Poland जैसे कंट्री से बेहतर है। यहाँ पर आप देख पाओगे ICAO जो यूएन का संगठन है, इन्होंने कहा है कि भारत में aviation safety highest ever ranking पे पहुंच चुकी है। चार साल पहले 2018 में हमारी रैंकिंग थी 102 और अब हम पहुंच चुके हैं 48 पर। मतलब कि हमने china, Turkey और जैसे मैंने आपको बताया पोलैंड, डेनमार्क ऐसे कंट्रीज को बीट कर दिया है। ये एक एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस है। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि इससे होगा क्या, क्या बेनिफिट मिलेगा, सब मैं आपको समझाऊंगा इस वीडियो में। मगर आगे बढ़ने से पहले एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूंगा कि जो ये यूएन का एविएशन वॉचडॉग है, international civil aviation organisation ICAO, इसके हेडक्वार्टर्स आपको किस देश में मिलेंगे? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन यूके, कनाडा, जापान या फिर यूएसए। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। Now commercial point of view से मैं आपको अगर बताऊं तो सबसे इंपॉर्टेंट यूएन की रैंकिंग होती है ICAO की, क्योंकि अगर आपका देश दुनिया में टॉप 50 कंट्रीज में आता है एविएशन सेफ्टी को लेकर, तो इसका मतलब ये है कि कल को आपके देश की जो कंपनियां हैं, फॉर एग्जांपल हमारे केस में एयर india हो गया, इंडिगो है, स्पाइस है, इन एयरलाइंस को अगर मान लो एक्सपेंशन करना है, अपनी फ्लाइट्स यूएस में बढ़ानी है, उनकी फ्लाइट्स india में लेके आनी है, तो ये करने में काफ़ी आसानी होगी। उसके अलावा दुनिया के बहुत ही बड़े पूंजीपति भारत के एविएशन सेक्टर में निवेश भी करना चाहेंगे, क्योंकि एविएशन इंडस्ट्री में सबसे बड़ा फैक्टर आप पूछो तो क्या है, सबसे बड़ा फैक्टर ये है सेफ्टी का। आप लोग ये बिल्कुल नहीं चाहोगे कि जो एयरप्लेन्स उड़ रहे हैं ये क्रैश हो जाएं, आपका ब्रांड इससे खराब होगा। ऑब्वियसली देख के भी दुख लगता है कि पैसेंजर्स मर गए। तो भारत की जो ये एक बड़ी जंप है, सीधा 100 से ऊपर रैंकिंग हुआ करती थी, अब हम 48 पे आ गए हैं। china हमसे सीधा एक पायदान पीछे 49 पे है। इजराइल भी हमसे पीछे है, इजराइल की रैंक है यहाँ पर फिफ्टियथ, Turkey फिफ्टी फोर्थ पे रह गया, डेनमार्क यहाँ पर 55 पे आपको मिलेगा, पोलैंड आपको मिलेगा सिक्सटीएथ। डेनमार्क और पोलैंड आपको पता होगा यूरोप के कंट्रीज हैं, बहुत ही डेवलप्ड कंट्रीज हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं कि china इतना पीछे क्यों रह गया, तो देखिए इसका प्राइमरली रीजन यही है कि पिछले चार साल में china में बहुत सारे एयरप्लेन के क्रैशेज हुए हैं। एक तो अभी आपको याद होगा जो china में एक अजीब सा प्लेन क्रैश हुआ, जहां पर बाद में रिपोर्ट्स ने यह भी कहा कि शायद पायलट ने खुद ही प्लेन को क्रैश कर दिया है। बाद में कई इससे रिलेटेड स्टोरीज आई कि ये प्लेन क्यों क्रैश हुआ है, और टोटल 132 लोग मारे गए थे इस प्लेन क्रैश में। india के केस में मैं आपको बताऊं तो पिछले चार साल में कोई बड़ा एयरप्लेन क्रैश हुआ नहीं है। अगर आपको कोई देखना है कोई एयरप्लेन क्रैश तो 2020 में हुआ था एयर इंडिया एक्सप्रेस का प्लेन क्रैश, जिसमें 18 लोगों की मौत हुई थी। तो आप कह लीजिए china के कंपैरिजन में india का एविएशन सेक्टर, जो हमारी फ्लाइट्स का सिस्टम है, ये रिलेटिवली सेफर है, आंकड़े हमको बताते हैं। और वैसे अगर हम बात करें बेस्ट कंट्रीज की, कि इस पूरी लिस्ट में बेस्ट कंट्रीज कौन सी है, तो नंबर वन है यहाँ पर सिंगापुर, नंबर टू है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, नंबर थ्री है साउथ कोरिया, नंबर फोर पे आपको मिलेगा फ्रांस और नंबर फिफ्थ पे आपको मिलेगा आइसलैंड। देखो यहाँ पे टॉप रैंक हासिल करने में ना बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है आपके पायलट्स का, आपकी प्राइवेट एयरलाइंस का, उनके सेफ्टी प्रिकॉशंस क्या है, वो क्या गाइडलाइंस फॉलो कर रहे हैं। उसके अलावा आपका एयरपोर्ट का जो स्टाफ है कितना मेहनती है। मुझे यहाँ पे बोलना पड़ेगा, जो लोग आज के समय भारत के 141 एयरपोर्ट्स में काम कर रहे हैं उन्हीं की मेहनत का नतीजा है कि india की इतनी अच्छी रैंक आई है, क्योंकि जितनी मेहनत से उन लोगों ने काम किया है, सेफ्टी प्रोसीजर्स प्रॉपरली फॉलो हो रहे हैं नहीं हो रहे, उन्होंने इंश्योर किया, तभी जाकर india के पैसेंजर ज़्यादा सेफ हैं। और हमारे यहाँ पिछले चार साल में कोई बहुत ज़्यादा बड़ा एक्सीडेंट नहीं हुआ। वेरास india के आसपास के देश आप अगर देखो तो बहुत बुरी हालत आपको मिलेगी। नेपाल फॉर एग्जाम्पल, नेपाल की रैंक अभी है 101, पाकिस्तान की रैंक 100 है और बांग्लादेश की रैंक है नाइन्टी फोर्थ। और जो ये आईसीएओ का ऑडिट हुआ है ना, इससे सबसे ज़्यादा फायदा होगा एयर india और विस्तारा के मर्जर को। आपको पता होगा कि टाटा ग्रुप के पास आज के समय एयर india आ चुका है और विस्तारा एयर में भी आपको टाटा ग्रुप का स्टेक मिलेगा। और टाटा ग्रुप चाहता है कि दोनों को मर्ज करके ना india की सबसे बड़ी एविएशन कंपनी ये बनाए। और उसके बाद इनका प्लान ये भी है कि देश की 30% मार्केट को कैप्चर करे और साथ ही साथ यूरोप यूएसए में अपनी जगह बनाए। आपने कितनी बार देखा होगा कि लुफ्तांजा एयरवेज जो जर्मनी की कंपनी है, उसके अलावा कतर एयरवेज, इनकी खूब ऐड होती है, एमिराट्स की खूब ऐड होती है, मगर इंडियन कंपनी जो है इनके बाहर की देशों में इतनी ऐड होती नहीं है। रीजन यही है कि सिंस हमारे यहाँ सेफ्टी को लेकर रैंकिंग इतनी ज़्यादा खराब थी कि कई फॉरेनर्स हमारी एयरलाइंस को यूज भी नहीं करना चाहते रहे। मगर अब आप देखोगे धीरे धीरे इंडियन एयरलाइंस बाहर के जो रूट है ना, यूएस यूरोप हो गया या फिर यूएस india हो गया या फिर इवन एशिया के बाकी कंट्री हो गए, वहां पर भी बिजनेस करेगी। और वैसे अगर मैं बात करूं टाइमिंग की तो ये सबसे बेहतरीन टाइमिंग था ये सब होने का, क्योंकि रिसेंटली ही हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर सिंधिया साहब ने यह कहा है कि 2026 तक, मतलब कि 2022 से लेकर हम 2026 की बात करें तो चार साल के अंदर अंदर हमारे देश का जो सिविल एविएशन सेक्टर है, जो हमारे एयरपोर्ट्स है प्राइमरली, वहां पर 98,000 करोड़ रुपीस का निवेश होने वाला है। That is an insane amount. उसके अलावा सरकार ये भी बात कर रही है कि जेट फ्यूल को लाया जाए जीएसटी के अंडर ताकि इसके प्राइसेस थोड़े बहुत कम हो। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि जब भारत में ऑलरेडी 141 अभी एयरपोर्ट्स हैं, लगभग 141, 142 के आसपास एयरपोर्ट्स हैं, ये आंकड़ा बहुत ही जल्द 2026 के आसपास आपको मिलेगा 200 का। तो भारत में 200 एयरपोर्ट्स होंगे। हमारी जो मेजर कंपनीज हैं, फॉर एग्जांपल इंडिगो में देख रहा था कल परसों news आई थी कि इंडिगो दुनिया की सातवीं सबसे बड़ी एयरलाइन बन चुकी है। रोज ये लोग 1600 फ्लाइट संभाल रहे हैं। और फिर जो ये रैंकिंग में भी इंप्रूवमेंट आई है और बाहर से भी निवेश आएगा, तो ये एक परफेक्ट टाइम है। इंडियन एविएशन सेक्टर आप देखोगे इन द फ्यूचर एक बहुत बड़ी उछाल लेने वाला है। और एक उम्मीद हमारी यहाँ पर यह भी है कि जो पैसा हम लगा रहे हैं डिफेंस सेक्टर में, फॉर एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ एक अलग प्रोजेक्ट है। रिसेंटली आपको याद होगा कि टाटा और एयरबस ने भारत में डिसाइड किया है कि बाईस हज़ार करोड़ रुपए का एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे जिसके अंडर सी टू नाइन फाइव जो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट, ये india में किए जाएंगे मैन्युफैक्चर। तो इससे भी आप समझ लीजिए india में एक इकोसिस्टम बन जाएगा, बहुत सारी स्टार्टअप्स बन जाएंगी। तो इस प्रोजेक्ट का भी थोड़ा बहुत बेनिफिट हमारे एविएशन सेक्टर को होगा। और नीड अभी के लिए यहाँ पर यही है कि सेफ्टी पर हम कॉन्स्टेंटली फोकस करें, क्योंकि देखो भगवान की दया से हम लोग बिल्कुल टॉप फिफ्टी में आ चुके हैं। हमको सेफ्टी स्टैंडर्ड्स मेंटेन करके रखने होंगे, तभी इस रैंकिंग को मेंटेन कर पाएंगे। अभी टॉप टेन में जाने के लिए लगेंगे दस साल, मगर इस रैंकिंग को मेंटेन करना ये चैलेंज होगा। उसके लिए इंश्योर करना होगा कि भारत में कभी भी कोई बड़ी एयर ट्रेजेडी ना हो, लोग कॉन्फिडेंट फील करें एयरप्लेन्स को यूज करने में फॉर ट्रांसपोर्ट। नाउ फाइनली वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि आईसीएओ के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे लोकेटेड हैं। तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी, कनाडा में। कनाडा के शहर मॉन्ट्रियल में आपको मिलेंगे आईसीएओ के हेडक्वार्टर्स। और हाँ, आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो unacademy के कोर्सेज आप कर सकते हैं परचेज। सिंपली आपको जाना है कमेंट सेक्शन में और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे the course of your choice, UPSC, SSC, bank, आप कोई भी कोर्स कर सकते हैं purchase and you will get a flat ten percent discount. अगर मान लीजिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं लेट से बैंक एग्जाम के लिए, तो क्लिक करिए बैंक के लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे the course of your choice. आपको क्लिक करना है यहाँ पर प्लस पर और यहाँ पे आप देख पाओगे जो भी प्राइसेस लिखे हैं ना, ये आपको पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड डालिए PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.